जितेंद्र आव्हाड होते कौन है? राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पहुंचने से पहले ठाणे कांग्रेस में घमासान। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा शनिवार को ठाणे शहर पहुंच रही है। इससे पहले ठाणे कांग्रेस के नेताओं का मनमुटाव सामने आ रहा है। दौरे की योजना को लेकर मंगलवार को हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुद्दे पर पार्टी दो गुटों में बट गई है। पार्टी के प्रदेश सचिव मनोज शिंदे ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि राहुल ठाणे आ रहे हैं, लेकिन इसकी जानकारी और रूपरेखा के बारे में स्थानीय स्तर पर उनके अलावा पार्टी के कई पुराने पदाधिकारियों से जानकारी नहीं साझा की जा रही है। उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी दूर रखा गया। महाविकास आघाड़ी में भले ही कांग्रेस के साथ शिवसेना यूबीटी और शरद पवार की एनसीपी है, लेकिन शिंदे ने एनसीपी विधायक जितेंद्र आव्हाड पर निशाना साधते हुए कहा कि वे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले कौन होते हैं। मनोज ने स्थानीय पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं और वरिष्ठ नेताओं को कांग्रेस के स्थानीय नेतृत्व के विश्वास में न लेने का आरोप लगाते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस पर खुलकर नाराजगी जताई। उन्होंने कहा कि यात्रा कांग्रेस की है और कॉन्फ्रेंस दूसरे दल के नेता कर रहे हैं। ठाणे शहर कांग्रेस अध्यक्ष और यात्रा के समन्वयक विक्रांत चौहान की मौजूदगी में हुई कॉन्फ्रेंस में आव्हाड के साथ शिवसेना यूबीटी के सांसद राजन विचारे, यूबीटी जिला प्रमुख केदार दिघे सहित कांग्रेस के भी कई नेता मौजूद थे। आव्हाड कॉन्फ्रेंस करने वाले कौन होते हैं? मनोज शिंदे ने सोशल मीडिया पर मराठी में एक क्लिप वायरल किया है, जिसमें लिखा है कि ठाणे में राहुल आ रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस दूसरे लोग कर रहे हैं, पार्टी कैसे बढ़ेगी। मनोज ने एनबीटी से कहा कि राहुल कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, उनकी भारत जोड़ो न्याय यात्रा में महाविकास आघाड़ी के नेता शामिल हो सकते हैं। पार्टी ने यात्रा के लिए हर जगह एक कमेटी बनाई है, कमेटी के जरिए यात्रा की योजना बनाई जा रही है। शिंदे ने सवाल किया कि ऐसे में जितेंद्र आव्हाड यात्रा की योजना को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसे कर सकते हैं। यात्रा के रूट में बदलाव करने वाले और यात्रा से जुड़ी घोषणा करने वाले आव्हाड कौन होते हैं। राहुल की यात्रा को लेकर भिवंडी पुलिस सतर्क। राहुल गांधी की पूर्व से पश्चिम तक चल रही भारत जोड़ो न्याय यात्रा 15 मार्च को भिवंडी तालुका में प्रवेश कर रही है। कांग्रेस कार्यकर्ता यात्रा की तैयारी में जुटे हुए हैं। वहीं पुलिस प्रशासन ने भी सुरक्षा व्यवस्था कर ली है। पालघर जिले से दोपहर दो बजे ये यात्रा भिवंडी तालुका में पहुंचेगी। वहां से यात्रा महापोली नदी नाका शिलार होते हुए भिवंडी शहर में शाम पाँच बजे स्वर्गीय आनंद दिघे चौक पहुंचेगी। यहाँ एक चौक सभा होगी। वहां से यात्रा ग्रामीण क्षेत्र सोनाले पहुंचेगी और वहां ग्राम पंचायत स्टेडियम में रुकेगी। वहां से यात्रा 16 मार्च की सुबह ठाणे शहर की ओर निकलेगी। ग्रामीण क्षेत्रों में ठाणे ग्रामीण पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में 70 महिला पुलिस, 430 पुरुष पुलिस, 6 महिला उपनिरीक्षक, 36 पुलिस उपनिरीक्षक और 9 पुलिस निरीक्षक तैनात किए गए हैं। इसके अलावा रायगढ़ और रत्नागिरी जिले से भी अतिरिक्त पुलिस बल बुलाया गया है। ये जानकारी वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक दादोशा एडके ने दी है। भिवंडी में तैयारियां पूरी। कांग्रेस नेता आरिफ नसीम खान ने कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह है। उन्होंने सभा और सोनाले खेल के मैदान का निरीक्षण किया। इस अवसर पर ठाणे जिला ग्रामीण अध्यक्ष दयानंद चोरघे, भिवंडी शहर जिलाध्यक्ष अब्दुल रशीद ताहिर मोमिन, पूर्व सांसद सुरेश टावरे, तारिक फारूकी, तालुका अध्यक्ष विजय पाटिल आदि मौजूद थे। उन्होंने कहा कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक यात्रा और अब पूर्व से मुंबई तक देश में लोकतंत्र और संविधान को बचाए रखने के लिए राहुल तीन साल जुटे हैं। उन्होंने कहा कि बीजेपी की केंद्र सरकार ने दस साल में विकास के नाम पर सिर्फ विनाश किया है।